परदेसी थाली ओळखणी आवे, पागल मने कौन समझावे। अरे कैमरा चालू था। नमस्ते एवरीबॉडी। रोशन जी राम राम, पवन कुमार जी, बीनू सिंह जी, रोहित जी, बालकिशन जी, स्वागत है आपका। देखिए, आप में से बहुत सारे लोग जो है वो मुझे पर्सनली जानते भी होंगे और कुछ लोग जो है वो मुझे पर्सनली शायद नहीं जानते होंगे। लेकिन एक बात क्लास के शुरू में मैं आपको कह देता हूं विनीता जी कि मैं कुछ भी टॉपिक लेता हूं तो पूरे मन से लेता हूं, अच्छे से लेता हूं और इतना सब कुछ क्लियर कर देता हूं ताकि भविष्य में कभी दोबारा वो टॉपिक, वो सब्जेक्ट पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़े। इसलिए मेरा ये मानना है कि जो पढ़ो तो अच्छा पढ़ो, बेहतर पढ़ो, बार-बार पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो आज अपन एक नया टॉपिक लेने वाले हैं जिसको हम काफी बारीकी से लेंगे और वो है राजस्थान का एकीकरण। इससे पूर्व हमने राजस्थान के किसान आंदोलन, आदिवासी आंदोलन के बारे में चर्चा की थी, ठीक है। और मैंने आपको कहा भी था लास्ट वाले सेशन के अंदर कि हम वो टॉपिक पहले कवर करेंगे जो टॉपिक आपके कंपटीशन एग्जाम के हिसाब से काफी महत्वपूर्ण है और एग्जामिनेशन बोर्ड जिसे ज्यादा एग्जाम में दे, देते हैं वो वाले टॉपिक अपन कवर करेंगे। और चला के मैंने यूट्यूब सेशन फ्री क्लासेस के अंदर वो सारे टॉपिक नहीं पढ़ाए जो यहां पेड क्लासेस में मैं पढ़ा रहा हूं, ठीक है। यूट्यूब सेशन में वो टॉपिक पढ़ाए जो बच्चों को अच्छा लगते हैं, स्टूडेंट को अच्छे लगते हैं, ठीक है, लेकिन एग्जामिनेशन बोर्ड को इतने भी अच्छे नहीं लगते। यहां मैं वो टॉपिक पढ़ा रहा हूं जो भली आपको अच्छे लगे ना लगे, लेकिन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में एग्जामिनेशन बोर्ड पेपर सेटर को काफी अच्छे लगते हैं, ठीक है। तो वो टॉपिक अपन पहले कवर कर रहे हैं, राजस्थान का एकीकरण। और मैंने टॉपिक के स्टार्ट में ही कहा था कि मैं काफी बारीकी से लेने वाला हूं। एनी इश्यू स्टार्ट करें?
चलिए शुरुआत कर लेते हैं राजस्थान के एकीकरण की। देखिए, राजस्थान आप जानते हो अच्छी तरह से कि भारत का हिस्सा है, ठीक है, भारत का हिस्सा है राजस्थान। तो स्वाभाविक सी बात है, हमें राजस्थान का एकीकरण पढ़ने के लिए आधे अधूरे नॉलेज के साथ में नहीं जाना चाहिए। हमेशा मैं कोई भी इतिहास का टॉपिक पढ़ाता हूं तो मेरी आदत है कि उसका बेसिक पहले ग्राउंड तैयार करता हूं और ग्राउंड तैयार करने के बाद ही उस टॉपिक पर वार करता हूं। अदरवाइज क्या होता है, फिर इतिहास रटना पड़ता है, जो आप अक्सर करते आए हो। और मैंने जो पढ़ाया है आपको, उससे आपको रटने की आवश्यकता कतई नहीं पड़ी होगी, ठीक है। तो सबसे पहले थोड़ी सी भारत की स्थितियां देख लेते हैं। आप भी जानते हो भारत के ऊपर 190 वर्ष तक ब्रिटिश शासन रहा है। 190 सालों तक भारत पर ब्रिटिश राज रहा है। करीब करीब मान के चलिए सत्रह सौ सत्तावन से लगाकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक। एक शब्द इस्तेमाल किया मैंने यहां पर, भारत पर ब्रिटिश शासन। क्या यह लाइन सही है? क्या यह लाइन सही है? पहले तो यह पहचानिए, क्या यह लाइन सही है? क्या भारत पर ब्रिटिश शासन रहा है? जी नहीं, यह लाइन गलत है, क्योंकि भारत पर ब्रिटिश शासन नहीं रहा है कभी भी। भारत तो उस समय था ही नहीं जब भारत पर ब्रिटिश हुकूमत थी। भारत था नहीं, भारत की छोटी-छोटी रियासतें थी, रजवाड़े थे। भारत की रियासतों पर ब्रिटिश शासन रहा है, न कि भारत पर ब्रिटिश शासन रहा है। रियासतें जैसे मारवाड़, मेवाड़, आमेर, हैदराबाद, कश्मीर, ऐसी रियासतें थी, ठीक है। आपको पता होगा कि 15 अगस्त 1947 को क्या हुआ। हम अक्सर कहते हैं 15 अगस्त 1947 को भारत आजाद हुआ। अरे भैया, भारत कभी गुलाम था ही नहीं तो आजाद कैसे होगा? 15 अगस्त 1947 को भारत की रियासतों पर अधिकार था ब्रिटिश शासन का, इसलिए रियासतें आजाद हुई थी और उन्हीं रियासतों को मिलाकर हिंदुस्तान बना है और उन्हीं रियासतों को मिलाना एकीकरण कहलाता है और उस एकीकरण से जो एक हुआ वह भारत कहलाया। इन एकीकरण, इन रियासतों से एक हुआ वह राजस्थान कहलाता है।
कुछ बात समझ में आई मेरे लॉजिक में? थोड़ा सा मैं आपको इतिहास में लिए चलता हूं। अभी अभी मैंने कहा कि भारत पर, भारत की रियासतों पर ब्रिटिश शासन था, ठीक है। भारत में लगभग तीन सौ पैंसठ, सॉरी, पांच सौ पैंसठ रियासतें थी, जिसमें से सबसे बड़ी रियासत थी भारत की सबसे बड़ी रियासत थी हैदराबाद, निजाम वाली रियासत। और सबसे छोटी रियासत थी वह थी बिलबारी, गुजरात में। पांच सौ पैंसठ रियासतों को एक करना था और इन्हीं पांच सौ पैंसठ रियासतों को एक किया गया, वह भारत का एकीकरण कहलाया। राजस्थान में उन्नीस रियासतें थी। इन्हीं रियासतों को एक करना राजस्थान का एकीकरण कहलाया। लेकिन हम राजस्थान के एकीकरण पे बाद में जाएंगे, पहले थोड़ा सा मैंने कहा ग्राउंड तैयार कर लेते हैं। अभी अभी मैंने कहा कि भारत पर, भारत की रियासतों पर ब्रिटिश शासन था। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत आजाद हुआ, यानी रियासतें आजाद हुई, क्योंकि अधिकार ब्रिटिश शासन का किन पर था? रियासतों पर था, तो उन्होंने रियासतों को आजाद किया। देखिए, आपको पता होगा कि भारत में आजादी की जो लड़ाई है, आजादी की लड़ाई जिसे हम स्वतंत्रता संग्राम, फ्रीडम मूवमेंट कहते हैं, यह आजादी की लड़ाई जो है वह दो पार्टियां लड़ रही थी। एक पार्टी थी जिसका नाम था कांग्रेस और एक पार्टी का नाम था मुस्लिम लीग। कांग्रेस के उस समय प्रसिद्ध नेता थे मोहनदास करमचंद गांधी और पंडित जवाहर लाल नेहरू। और मुस्लिम लीग के प्रसिद्ध नेता थे मोहम्मद अली जिन्ना और Chaudhry Liaquat Ali Khan. He is first Pakistani prime minister. ठीक है, देखिए कांग्रेस चाहती थी भारत की आजादी, मुस्लिम लीग चाहती थी कुछ और। क्या चाहती थी मुस्लिम लीग, जरा देखते हैं। देखिए मोहम्मद अली जिन्ना के दिलो दिमाग में एक ही बात छाई हुई थी कि जो स्वतंत्र भारत में गांधी और नेहरू की स्थिति हो, वह उसकी भी एक स्वतंत्र देश में ऐसी स्थिति होनी चाहिए। इसलिए मोहम्मद अली जिन्ना ने एक थ्योरी पर काम करना शुरू कर दिया, एक थ्योरी, एक सिद्धांत पर काम करना शुरू कर दिया और वो सिद्धांत सीआर फॉर्मूला कहता, कहलाता है। सीआर फॉर्मूला। जब तक आप इन चीजों की जड़ नहीं पकड़ेंगे तब तक एकीकरण पढ़ना और पढ़ाना बेकार है। भारत में क्या-क्या षड्यंत्र हुए, भारत में कौन-कौन वास्तव में देश के दुश्मन हैं, आज उन सारी चीजों पर चर्चा करते हुए मैं एकीकरण की शुरुआत करूंगा और ऐसी चर्चा करूंगा जो अब तक हिंदुस्तान के इतिहास में किसी ने नहीं की होगी। तो जरा दिल थाम के बैठिएगा कि मैं क्या करने वाला हूं यहां पर। देखिए सीआर फॉर्मूला इसको क्यों कहते हैं, उसके पीछे एक वजह है। सी का मतलब होता है चौधरी और आर का मतलब होता है रहमत अली। सीआर फॉर्मूला इसलिए कहते हैं क्योंकि यह चौधरी रहमत अली फॉर्मूला है। चौधरी रहमत अली जो है वह कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय का एक सेकेंड ईयर का छात्र था। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी इंग्लैंड में सेकेंड ईयर का एक स्टूडेंट था। उसने एक सिद्धांत दिया था, एक थ्योरी दी थी 1932 में। वह लिखता है कि पंजाब, अफगानिस्तान, कश्मीर, सिंध और बलूचिस्तान को अलग करके एक स्वतंत्र मुल्क बनाया जाए, एक अलग से देश बनाया जाए, और वो देश होगा पंजाब, अफगानिस्तान, कश्मीर, सिंध और बलूचिस्तान को अलग करके एक नया मुल्क बनाया जाए जिसका नाम होगा पाकिस्तान। यह था सीआर फॉर्मूला। इस सीआर फॉर्मूले में चौधरी रहमत अली सेकेंड ईयर के छात्र, कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के छात्र ने सोचा था, सबसे पहले कल्पना की थी कि पाकिस्तान नाम का नया मुल्क बनाया जाए मुसलमानों के लिए। यानी कांग्रेस सोच रही थी भारत की आजादी और मोहम्मद अली जिन्ना सोच रहा था सीआर फॉर्मूले पर एक नए मुल्क अर्थात पाकिस्तान की आजादी। जिन्ना का सोचना था कि वह एक स्वतंत्र मुस्लिम कंट्री बनाए पाकिस्तान, और कांग्रेस के नेताओं का सोचना था कि वह एक अलग से मुल्क बनाए हिंदुस्तान। आपस में ही इनकी लड़ाइयाँ शुरू हुई और इन लड़ाइयों को शुरू करवाया खुद ब्रिटिश सरकार ने। हिंदू और मुसलमानों के बीच में बहुत गहरी खाई पैदा कर दी थी, बहुत सारे डिस्प्यूट पैदा कर दिए थे। अब एक दूसरे के ये खून के प्यासे दुश्मन बन चुके थे, अलग-अलग एजेंडे थे। जिन्ना को एक मुस्लिम कंट्री पर हुकूमत करनी थी। जिन्ना का सोचना था कि जो स्वतंत्र भारत में गांधी और नेहरू की स्थिति है वैसी की वैसी एक स्वतंत्र मुल्क में उसकी स्थिति होनी चाहिए, भले उसके लिए लाशों के ढेर भी क्यों ना बिछ जाए, जिन्ना को कोई फर्क नहीं पड़ता।
ये आपस में लड़ रहे थे और इसी लड़ाई को खत्म करने के लिए, एक सेकेंड, इस लड़ाई को खत्म करने के लिए आपको भी पता है कि जब बाप अपने बेटे से जिद करता है, सॉरी बेटा अपने बाप से जिद करता है कि मुझे घर से अलग होना है, तो बाप क्या करेगा? उसको कुछ देगा या फिर लात मार के घर से खदेड़ देगा कि तेरे को कुछ नहीं दूंगा तू जा? ऐसा तो नहीं है, कुछ ना कुछ तो देगा। क्यों विनीता जी, रोहित जी, बीनू सिंह जी, पवन जी, कुछ ना कुछ तो देगा। तो दोनों देशों के बीच में बंटवारे को लेकर एक समझौता हुआ। उस समझौते को कहते हैं 1945 दिसंबर महीने में हुआ था, जिसे हम शिमला समझौता कहते हैं। शिमला समझौता 1945। एक सेकेंड, भारत आजाद हुआ है 1947 को, तो 1945 पर, उस 1945 के समय भारत पर किसका शासन था? ब्रिटिश शासन था। तो ब्रिटिश शासन था तो बंटवारा करने का हक किसका है? ब्रिटिश शासन का। तो ब्रिटिश शासन का हक है, इसलिए ब्रिटिश गवर्नर जनरल जिसका नाम था लॉर्ड वेवेल, लॉर्ड वेवेल ने दोनों पार्टियों को यानी कांग्रेस को और मुस्लिम लीग को शिमला में बुलाया ताकि दोनों के बीच समझौता करवाया जा सके। उसी को शिमला समझौता कहा जाता है। ठीक है, और इस समझौते के तहत, ध्यान से मेरे मित्रों सुनना, इस समझौते के तहत दोनों पार्टियों को शिमला बुलाया गया वेवेल के द्वारा दिसंबर 1945 में, और दोनों देशों के बीच में यानी मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच में संसाधनों का बंटवारा करने की कोशिश की गई। और संसाधनों में मुख्य चीज होती है वह है पानी, यानी इसमें कुल मिला के नदियों का बंटवारा और माल का बंटवारा करने की कोशिश की गई थी। ठीक है, लॉर्ड वेवेल ने क्लियर शब्दों में कहा था शिमला समझौते में, क्लियर शब्दों में कि के यानी कश्मीर मुस्लिम लीग को नहीं मिल सकता।
अब ऐसा वेवेल ने क्यों कहा शिमला में, ये तो वही जाने, लेकिन जहां तक मेरा अनुमान है शिमला समझौते के अंदर के देने से मना इसलिए किया गया था। आज मैं आपको वो भी परतें सारी खोलूंगा जो आप सुनते आए हो हमेशा हमेशा के लिए कि पाकिस्तान बार बार कश्मीर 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 क्यों चिल्लाता है, क्या चाहिए उसे ऐसा कश्मीर से, कश्मीर का असल विवाद क्या है, वो सारी चीजें मैं समझाने वाला हूं। और साथ साथ में राजस्थान और भारत के एकीकरण की नींव भी रखूंगा। कहा वेवेल ने कि के यानी कश्मीर किसी भी कीमत पर मुस्लिम लीग यानी पाकिस्तान को नहीं मिल सकता। अब ऐसा वेवेल ने क्यों कहा कि हम के क्यों नहीं देंगे, उसके पीछे वजह थी ये कि सारी नदियां उत्तर भारत की जो है वह के से होकर यानी कश्मीर से होकर निकलती हैं, और अगर कश्मीर पाकिस्तान को दे दिया जाता है तो यह कभी भी नदियों का पानी रोककर पूरे उत्तर भारत को सुखा सकता है, इसलिए के नहीं मिलेगा। तो मोहम्मद अली जिन्ना ने शिमला में लॉर्ड वेवेल का कॉलर तक पकड़ लिया था। जिस सांप को दूध पिलाकर ब्रिटिश सरकार ने बड़ा किया, वह सांप उसी ब्रिटिश सरकार को डसने के लिए आया है। जिस प्रकार से एशियाई देशों को नीचा दिखाने के लिए अमेरिका ने आतंकवादी ओसामा बिन लादेन को पैदा किया था और उसी ओसामा बिन लादेन ने एक दिन अमेरिका को हिला दिया, उसी प्रकार से और फिर अमेरिका कहने लगा कि आतंकवाद होता है। उससे पहले अमेरिका भी नहीं कहता था कि आतंकवाद होता है, क्योंकि आतंकवाद को उसी ने पैदा किया पैसे देकर, फंडिंग करके। उसी प्रकार से ब्रिटिश सरकार ने इस आतंकवादी को पैदा किया और यही आतंकवादी अब ब्रिटिश सरकार का कॉलर पकड़ रहा है और कह रहा है मोहम्मद अली जिन्ना वेवेल से कि ऐसा दीमक से सड़ा हुआ जिसके अंग प्रत्यंग ना हो, ऐसा पाकिस्तान मुझे ना चाहिए। और जहां तक कश्मीर का सवाल है वो मैं लेके दिखाऊंगा। यानी सीधे सीधे मोहम्मद अली जिन्ना दंगों की धमकी दे रहा है। आप सोचिए, अगर वेवल कहता है कि के नहीं मिलेगा तो इस हिसाब से तो पाकिस्तान का नाम तो पाकिस्तान होना ही नहीं चाहिए, फिर पाकिस्तान का नाम तो होना चाहिए पाकिस्तान, क्योंकि के तो देने से मना कर दिया गया था। आगे और सुनना, इसी समझौते में नदियों का बंटवारा किया गया था दोनों देशों के बीच में, क्योंकि नदियां बहुत जरूरी होती हैं किसी भी देश के सर्वाइवल के लिए। भारत को मिलने वाली थी सिंधु नदी, सतलुज नदी, क्योंकि भारत एक बड़ा मुल्क बनने वाला था। इसके अलावा रावी नदी, और चिनाब नदी। चूंकि पाकिस्तान छोटा मुल्क बनने वाला था इसलिए उसको मिलने वाली थी ब्यास नदी और झेलम नदी। जब मोहम्मद अली जिन्ना ने वेवेल का कॉलर पकड़ा कि मुझे ऐसा पाकिस्तान नहीं चाहिए जिसके अंग प्रत्यंग ना हो, जो दीमक से सना हुआ हो, अर्थात वो कहना चाह रहा था कि अगर मुझे कश्मीर नहीं मिलता तो ऐसा पाकिस्तान मुझे नहीं चाहिए जहां तक कश्मीर का सवाल है वो लेना जानता है, यानी दंगों की धमकी। तो उस समय आखिर में बाप बाप होता है, बापू बोल पड़े, बापू है ना, बापू ने कहा कि एक काम करते हैं, सिंधु नदी इसको दे देते हैं, ठीक है, और हम रख लेते हैं व्यास। तो व्यास नदी भारत ने रखी और सिंधु नदी जो है वह पाकिस्तान को दे दी। बापू बुढ़ापे में शायद शटिया तो नहीं गया। सिंधु नदी पांच नदियों के बराबर एक नदी है और पाकिस्तान को दे दी। आज भी जब भी कोई इंडिया और पाकिस्तान का मुद्दा उठता है इंटरनेशनल कोर्ट में, तो पाकिस्तान हमेशा हमेशा एक ही रट लगाता है, एक ही रट लगाता है। वो कहता है कि ब्यास नदी हमारी थी और भारत ने हमसे जबरदस्ती छीन ली, हमें धोखा दिया। तो अबे साले ये भी तो कह दें कि सिंधु भी इंडिया की थी। चल एक काम कर, ब्यास तू रख ले, हम, हमारे बापू ने गलती कर दी और सिंधु हमें दे दे। सिंधु पांचों नदियों के बराबर एक नदी है। लेकिन जिन्ना की ये हरकतें देखते हुए बापू यहां तक भी चुप नहीं रहे। बापू ने लगे हाथों कह दिया कि एक काम करते हैं, आधा कश्मीर पाकिस्तान को दे देते हैं। अब तो बापू पक्का सठिया गए हैं, हंड्रेड परसेंट सठिया गए। जो ही आधा कश्मीर देने की बात की, जनवरी 1946 में, देखिए दिसंबर 1945 में समझौता हुआ था, जनवरी 1946 में मोहम्मद अली जिन्ना के कबायली गुंडे कश्मीर में घुस गए जबरदस्ती कश्मीर को लेने के लिए, और कबायली गुंडे बदमाश आतंकवादी ने जनवरी 1946 में कश्मीर के हिंदुओं को मारना शुरू कर दिया। वो कश्मीर के हिंदू पंडित, एक बात मैं बता दूं आपको, दुनिया में चार ही जातियां ऐसी थी, चार जातियां, जो दुनिया में धनिक मानी जाती थी। उन चार जातियों में से दो जातियां तो बहुत खतरनाक पैसों वाली थी। एक कश्मीरी हिंदू पंडित जो केसर के खेत लगाते थे, सेब के बागान थे, और एक यहूदी तेल के कुएं वाले वो शेख साहब। इतना भयानक जिन्ना के कबायली गुंडों ने कश्मीरी हिंदू पंडितों पर अत्याचार किया, उन्हें भगाया इधर कश्मीर से, बहुत बुरी तरह से मारा। मोर देन पैंतालीस हजार से भी ज्यादा हिंदू औरतों के साथ बलात्कार हुए और ये कबायली गुंडे ठेठ जम्मू तक आ पहुंचे थे। उस समय कश्मीर के महाराजा थे हरि सिंह डोगरा। पूरी वारदात सुनिएगा। हरि सिंह डोगरा, हरि सिंह डोगरा साहब भागते भागते नेहरू जी के पास आए और नेहरू जी को कहा कि हमारी रक्षा कीजिए। अगर वो स्वयं कर सकते थे तो अपनी कश्मीर की जनता की कर सकते थे रक्षा, लेकिन वो नहीं कर पा रहे थे, इसलिए भारत सरकार के प्रधानमंत्री नेहरू जी के पास आ पहुंचे और नेहरू जी को कहा कि हमें सेना दीजिए। नेहरू जी ने मौके का फायदा उठाकर महाराजा हरि सिंह डोगरा से हस्ताक्षर ले लिए और कहा कि आप भारत के पक्ष में अगर हस्ताक्षर करते हैं तो मैं सेना भेजने के लिए तैयार हूं। तो अपनी देश की जनता की रक्षा के लिए महाराजा हरि सिंह को मजबूर होकर भारत के पक्ष में हस्ताक्षर करने पड़े। यानी ये कश्मीर का मसला अभी भी फंस गया और बहुत जबरदस्त तरीके से फंस गया। पहले फंसाया वेवेल ने, अब फंसा रहा है पंडित नेहरू साहब। जबकि सरदार वल्लभ भाई पटेल ने कब से कहा था महाराजा सॉरी नेहरू जी को कि ये कश्मीर पाकिस्तान को देख के छुट्टी करो, झंझट खत्म करो, आने वाली जनरेशन नहीं लड़ेगी। लेकिन नेहरू जी ने ऐसा नहीं किया। क्यों नहीं किया उसके पीछे भी वजह मैं बताऊंगा आपको। तो हरि सिंह डोगरा की हिंदू जनता, कश्मीरी हिंदू पंडित जो केसर के बागान लगाते थे, आज सच मानिए उनकी हालतें ऐसी हैं कि दिल्ली की सड़कों पर कटोरा लेकर भीख मांग रहे वो। कौन जिम्मेदार है इसके पीछे? भारत की शांति सेना गई और इन कबायलियों को खदेड़ते खदेड़ते सीधा लेकर गई श्रीनगर से भी आगे। भारत की सेनाएं इन कबायलियों को जो जम्मू तक पहुंच गई थी, खदेड़ते खदेड़ते यहां तक ले आई, इस सीमा तक खदेड़ दिया था उन्हें, वहां से मार भगाया था। फिर पता नहीं नेहरू जी को क्या सूझी, वो सीधा इस मामले को लेकर चले गए इंटरनेशनल कोर्ट।
मामला घर का था लेकिन पहुंचा दिया अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में, और अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी ने अपने हथियार बेचने के लिए, अमेरिका जैसे स्वार्थी कंट्री ने हथियार बेचने के लिए इस मामले को और फंसाया ताकि पाकिस्तान भी हथियार खरीदे और भारत भी हथियार खरीदे और उसके हथियारों की मंडी चलती रहे और दोनों आपस में जीवन भर भिड़ते रहे। इसलिए संयुक्त राष्ट्र संघ के अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय और सुरक्षा परिषद ने कहा कि जहां दोनों मुल्कों की सेनाएं हैं वहीं पर रुक जाएं, और आज से वो होगा लाइन ऑफ कंट्रोल यानी एलओसी। और इस तरह से 1946 में यह बन गया पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर पीओके, और यह बन गया भारत का जम्मू एंड कश्मीर। यह वाला हिस्सा 1962 में चाइना ने जबरदस्ती हमारे से छीन लिया था, जिसे हम कहते हैं एसी अक्साई चाइना। भारत के पास यह वाला इलाका है अभी। अब वो रावी की बात बार-बार क्यों कर रहा है, उसके पीछे वजह सुनिए। रावी की बात इसलिए वो कर रहा, सॉरी ब्यास की बात इसलिए वो कर रहा था क्योंकि ये ब्यास नदी जो है वह यहां से निकलती है, पीओके में जाती है और वापस इधर आती है इंडिया में। ये वाला जो क्षेत्र है वो कश्मीर कहलाता था पहले, और ये वाला क्षेत्र जम्मू कहलाता था। जम्मू वाले हिंदू हैं मैक्सिमम जो इंडिया के पक्ष में है, और कश्मीर वाले जो हैं वह पाकिस्तान के पक्ष में हैं, जो हमारी आर्मी पर हमेशा पत्थर फेंकते थे। एक पत्थर फेंकने का 500-500 रुपए दिया जाता था। अब वहां के बच्चे पढ़ाई लिखाई क्यों करेंगे, एक बाटा फेंको 500 रुपए कमाओ।
दोस्तों एक बार रिप्लाई दीजिए मुझे, कैसा लग रहा है टॉपिक में, मजा आ रहा है? तेजा राम जी, डूंगरा राम जी, रोशन जी, रोशन जी तो कभी बोलते नहीं है, इन्होंने तो अपने आप को म्यूट कर रखा है। इधर वाले दिखाओ तो
कोई कमेंट नहीं आया।
रियासतें मीन्स चालू, जो एक तरह से जैसे राजे रजवाड़े होते हैं ना, उनको कहते हैं रियासतें। एक्चुअली में रोशन जी मैं क्या इतिहास की काली सच्चाई बता रहा हूं जो आप तक किसी ने नहीं पहुंचाई और ना पहुंचाएगा, ये गारंटी है। क्योंकि इतिहास मैं पढ़ाता नहीं, इतिहास को खोदता हूं मैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो मैंने ये कहा अभी अभी कि कश्मीर का ये सॉल्यूशन था, ये मैटर था, ठीक है। अब ऐसा क्यों किया नेहरू जी ने कश्मीर का पचड़ा फंसाने का पीछे कारण असल सुनिए। कश्मीर के महाराजा थे हरि सिंह डोगरा, ठीक है, उनकी ये रियासत थी पूरी। तो कश्मीर के महाराजा हरि सिंह डोगरा ने भारत के पक्ष में हस्ताक्षर किए, तो ये पूरी रियासत किसकी होगी? भारत की। दूसरा कि खुद लॉर्ड वेवेल ने कहा कि भारत को कश्मीर मिलना चाहिए, उस एंगल से भी कश्मीर किसका हुआ? भारत का। लेकिन पाकिस्तान का यह कहना है कि हमारा तो शुरू से हमारी थ्योरी में भी कश्मीर था, हमारे पाकिस्तान में जो के शब्द है उसका अर्थ भी कश्मीर है। पाकिस्तान के बच्चों को सिखाया जाता है, पाकिस्तान के बच्चों को सिखाया जाता है कि ये हमारा कश्मीर है और ये वाला कश्मीर जो है वो भारत ने जबरदस्ती छीन लिया है, ठीक है।
भारत के बच्चों को सिखाया जाता है कि यह कश्मीर हमारा है और यह पाकिस्तान ने जबरदस्ती कब्जे में कर लिया है। अब अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी किसके पक्ष में फैसला ले, समस्या ये है। लेकिन एंगल अगर देखा जाए तो वास्तव में उस समय ब्रिटिश सरकार की हुकूमत थी, उस हिसाब से उस एंगल से कश्मीर हमारे हिंदुस्तान का होना चाहिए, वेवेल ने खुद कहा। दूसरा एंगल देखा जाए, महाराजा हरि सिंह ने हमारे पक्ष में हस्ताक्षर किए पूरी रियासत के, तो कश्मीर हमारा होना चाहिए। अब महाराज देखिए, भारत में 565 रियासतें थी और 565 रियासतों का एकीकरण किया आयरन मैन सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। सिर्फ एक रियासत कश्मीर, उसमें पटेल साहब को नेहरू जी ने हस्तक्षेप करने नहीं दिया, इंटरफेयर करने नहीं दिया। बाकी सारी रियासतों में इंटरफेयर खुद पटेल साहब का था, एक रियासत कश्मीर में उनका इंटरफेयर नहीं था। नेहरू जी ने कश्मीर का मामला अपने हाथ में रखा, क्यों रखा उसके पीछे वजह सुनिए। दरअसल हरि सिंह जी डोगरा के जो खिलाफ थे उस समय कश्मीर के एक नेता जिनका नाम था शेख अब्दुल्ला, शेख अब्दुल्ला का बेटा फारूक अब्दुल्ला, नाम सुना होगा आपने, और फारूक अब्दुल्ला का बेटा है वह है ओमर अब्दुल्ला, और फारूक अब्दुल्ला की बेटी जो है वह है सारा अब्दुल्ला, और सारा अब्दुल्ला का पति है सचिन पायलट। गणित समझ में आया ये? दरअसल शेख अब्दुल्ला को नेहरू जी कश्मीर में एक मुख्यमंत्री के तौर पर देख रहे थे। क्यों देख रहे थे? क्योंकि शेख अब्दुल्ला नाम पर वोट मिलते हैं, तो इस मामले को वो कभी सॉल्व होते देखना ही नहीं चाहते। यानी कुल मिलाकर खून की राजनीति करनी है इनको। अब आपस में लोग लड़ेंगे तो खून बहेगा, और क्या है, कभी पुलवामा होगा, कभी उड़ी होगा, कभी क्या होगा। पाकिस्तान में दुकानें चलती है कश्मीर को लेकर, पॉलिटिकल दुकानें। इंडिया में दुकानें चलती थी कश्मीर को लेकर। इतनी ओछी राजनीति मैंने कहीं नहीं देखी हिंदुस्तान में।
चलिए आगे बढ़ते हैं इस मैटर को। देखिए, ये तो था कश्मीर का मामला। अब मैं कुछ और आपको बताना चाह रहा हूं। देखिए, टॉपिक के स्टार्ट में मैंने कहा था कि भारत पर जो शासन है वह ब्रिटिश शासन था, और ब्रिटिश शासन भारत पर नहीं रियासतों पर था। ठीक है, उन्होंने रियासतों को आजाद किया, भारत को आजाद नहीं किया। करीब 4 जुलाई 1947, देखिए भारत में ब्रिटिश शासन है तो rule of rule and regulation, कानून व्यवस्था कहां से संचालित होगी? ब्रिटिश संसद से। तो ब्रिटिश पार्लियामेंट में 4 जुलाई 1947 को दो डोमिनिक स्टेट यानी दो स्वतंत्र गणराज्यों का प्रस्ताव पारित हुआ, प्रस्ताव रखा गया हाउस ऑफ कॉमन्स और हाउस ऑफ लॉर्ड्स में, ठीक है, कि दो दो देश बनने चाहिए, एक डोमिनिक इंडिया, एक डोमिनिक पाकिस्तान। और उस प्रस्ताव में कश्मीर का कहीं जिक्र नहीं था। ठीक है, दूसरा, इन चालाक अंग्रेजों को देखना क्या करते हैं, वो सिर्फ स्वतंत्र देश की घोषणा की, लेकिन उन देशों में कौन-कौन सी रियासतें होगी यह डिसाइड नहीं किया उन्होंने। खाली यह कह दिया कि एक भारत बनेगा और एक बनेगा पाकिस्तान, जबकि करना उनको यह चाहिए था इस बिल में कि भारत में कौन-कौन शामिल होगा और पाकिस्तान में कौन-कौन शामिल होगा, तो वहां पे भी लफड़ा नहीं पड़ता। ठीक है, यह 4 जुलाई 1947 को Indian amendment freedom movement bill जो पारित हुआ, यह 18 जुलाई 1947 को, सॉरी 4 जुलाई 1947 को यह प्रस्ताव रखा गया संसद में और 18 जुलाई 1947 को यह प्रस्ताव पारित हुआ दोनों सदनों में, हाउस ऑफ लॉर्ड्स और हाउस ऑफ कॉमन्स में। ठीक है, आगे सुनना, 14 अगस्त 1947 को शाम 5 बजे के आसपास, जैसे कि भारत के बिल पर हस्ताक्षर कौन करता है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, वैसे 14 अगस्त 1947 की शाम 5 बजे के आसपास वहां पर बिल पर साइन करती है महारानी। तो महारानी एलिजाबेथ ने हस्ताक्षर किए। जैसे इंडिया में प्रेसिडेंट होता है वहां महारानी होती है, उसने उस बिल पर साइन किए।
14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस शाम पांच बजे। अब पाक ये साइन कहां हुए हैं? लंदन में हुए हैं। और लंदन का टाइम क्या है? जीएमटी, ग्रीनविच मीन टाइम, जो भारत की घड़ी से साढ़े पांच घंटे आगे चलता है। यानी भारत में उस समय समय हो रखा था पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस रात को बारह बज के तीन मिनट जब ये साइन हुए थे। और पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान की जो वॉच है वह पांच घंटे आगे चलती है। और पाकिस्तान में समय हो चुका था चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस रात को ग्यारह बज के लगभग तैंतालीस मिनट। अब आपको समझ में आ चुका होगा कि दोनों मुल्क अलग-अलग अपना फ्रीडम मूवमेंट क्यों बनाते हैं। दोनों एक ही समय पर आजाद हुए, लेकिन घड़ियों का अंतर है। इधर पड़ोसी मुल्क में रावी नदी के तट पर वो ग्रीन कलर का झंडा, पाकिस्तान मुल्क का झंडा जो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, वो झंडा चौधरी लियाकत अली खान ने फहराया। और रात को बारह बज के तीन मिनट पर पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को लाल किले की प्राचीर से पंडित नेहरू ने तिरंगा फहराते हुए कहा कि पूरा विश्व सो रहा है और भारत आजादी की नींद से जागा है। और इस तरह से दो स्वतंत्र मुल्क बन गए। ठीक है, अब करतूतें देखिए, ब्रिटिश सरकार की करतूतें कैसी थी। देखिए, अभी अभी मैंने कहा कि इन्होंने इस बिल में सिर्फ कहा कि भारत और पाकिस्तान बनेगा, लेकिन इनमें कौन सी रियासतें सम्मिलित होगी ये क्लियर नहीं किया। मैंने स्टार्ट में क्या कहा था, भारत पर शासन किसका था? ब्रिटिश सरकार का। और ब्रिटिश सरकार का शासन किस पे था? रियासतों पर था। यानी उन्होंने आजाद किसको किया? रियासतों को किया। पांच सौ पैंसठ रियासतें आजाद। कब आजाद? चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस शाम को पांच बजे इंग्लैंड के टाइम के अनुसार, भारत के टाइम के अनुसार पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस बारह बज के तीन मिनट मध्यरात्रि को। ठीक है, पांच सौ पैंसठ रियासतें आजाद। इस अमेंडमेंट बिल, जिस बिल की मैं बात कर रहा हूं, चार जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को जो बिल रखा गया था, अठारह जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को पारित हुआ। इस बिल की आर्टिकल आठ, अनुच्छेद आठ में क्लियर शब्दों में, अनुच्छेद आठ, अनुच्छेद नौ और अनुच्छेद नौ ए के क्लॉज में क्लियर शब्दों में क्या लिखा था इन्होंने, वो सुनिएगा। जो रियासतें, रियासतें मतलब राजा, राजाओं का शासन, जैसे मेवाड़, मारवाड़, आमेर, हैदराबाद, कश्मीर, ये रियासतें थी जहां पर राजाओं का शासन था। जो रियासतें ब्रिटिश सरकार के अधीन है, अधीन है वह आज से आजाद है, अपना फैसला स्वयं ले सकती है। ठीक है, आर्टिकल 9 में क्या लिखा इन्होंने? आर्टिकल 9 में लिखा इन्होंने कि इन रियासतों पर भारत या पाकिस्तान सरकारें दबाव नहीं बना सकती, यानी इन रियासतों को प्रेशराइज नहीं कर सकती कि हमारे में मिलो, ये करो वो करो। नाइन ए में साफ तौर पे लिखा गया था कि वे चाहें तो अपना एक स्वतंत्र देश भी बना सकती हैं। मुझे एक बात बताइए, मैं आपसे एक छोटा सा सवाल पूछता हूं कि आपको मैं ये कहूं कि आप अपनी प्रॉपर्टी जो है, अपना धन है, अपनी जमीन जागीरी है, वह भारत सरकार के नाम कर दो, क्या करोगे? करोगे? हां या ना में जवाब दो। कोई नहीं करेगा। इन आर्टिकलों को देखिए आप, जो रियासतें ब्रिटिश सरकार के अधीन है वो आज से आजाद है, वो अपना फैसला स्वयं ले सकती है। इन रियासतों पर भारत या पाकिस्तान सरकार दबाव नहीं बना सकती, वे चाहे तो अपना स्वतंत्र देश भी बना सकती हैं। तो कौन सा ऐसा रियासत का राजा होगा, रजवाड़ा होगा जो अपनी प्रॉपर्टी भारत या पाकिस्तान के नाम करके, यानी उसमें सम्मिलित होकर अपना स्वतंत्र अस्तित्व खो देगा? कौन सा ऐसा मूर्ख राजा होगा जो अपनी प्रॉपर्टी भारत या पाकिस्तान के नाम करके अपना अस्तित्व खो देगा? वो क्या चाहेगा? वो तो चाहेगा एक अलग से मुल्क बनाना, अपने, अपना अलग से देश बनाना। कमेंट बताओ। तो दोस्तों मैं आपको एक बात यहां क्लियर कर दूं कि कोई भी रियासत का राजा नहीं चाहेगा कि उसकी रियासत भारत या पाकिस्तान में शामिल होकर वह स्वयं की आजादी खो दे। यानी हर रियासत चाहेगी कि वो अलग से एक देश बनाए। ठीक है, यानी जितना भारत को आजाद करने में पसीना नहीं बहाना पड़ा था ना, उससे कई गुना ज्यादा पसीना अब बहाना पड़ेगा भारत के स्वतंत्रता सेनानियों को। 190 साल तक जो लड़ाई नहीं हुई, जो संघर्ष नहीं किया, अब संघर्ष करना पड़ेगा भारत को एक करने में। आजादी में कोई ज्यादा कठिन समस्या नहीं थी, कठिन समस्या उससे भी महाभयंकर थी इन 565 रियासतों को एक करके हिंदुस्तान बनाना। अब आप समझ चुके होंगे कि क्यों कहते हैं पटेल साहब को आयरन मैन। अगर सरदार पटेल ना होते तो आप किस मुल्क के निवासी होते, शायद आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते। आपकी क्लास में कोई है जो डूंगरपुर, बांसवाड़ा, मारवाड़ और बीकानेर से बिलोंग करता है? I am also Marwari, मैं खुद मारवाड़ी हूं। इन रियासतों का कोई अगर व्यक्ति है तो मैं आपको बता दूं, आप आज पाकिस्तान में बैठे होते हैं अगर सरदार पटेल ना होते तो, और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगा रहे होते हैं, और मैं आपको शायद नहीं पढ़ा पा रहा होता। यह मेवाड़ जिस धरती से मैं पढ़ा रहा हूं, यह अलग से एक देश होता। आप कल्पना कीजिए जरा, अगर सरदार पटेल ना होते तो भारत का नक्शा कैसा होता और आपका देश कौन सा होता। उस समय भारत में दो ही शीर्ष नेता थे, दो ही बड़े नेता थे, एक पंडित नेहरू और दूसरे थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। एक को भारत को एकत्रित करना था क्योंकि रियासतों की चीना झपटी चल रही थी, आपस में दोनों सरकारें यानी पाकिस्तान सरकार और भारत सरकार एक दूसरे को नीचा दिखाना चाहती थी, रियासतों को लोभ पे लोभ दे रही थी, मेरे साथ आओ, मेरे साथ आओ। दोनों सरकारें झड़पे लगी हुई थी उन रियासतों को छीनने की, और उस झड़पों में कौन बाजी मारेगा यह भी देखना अति महत्वपूर्ण था। उस समय एक को भारत को एक करना था और दूसरे को देश संभालना था। अगर पटेल साहब चाहते तो भारत के प्रधानमंत्री बन सकते थे, क्योंकि वो भी एक शीर्ष नेता थे, भारत को संभाल सकते थे। और नेहरू जी को भारत को एक करना पड़ता, और नेहरू जी का किया वो भारत एक कैसा होता आप कल्पना भी नहीं कर सकते। एक खाली इतना किया है उन्होंने, बड़ी मेहरबानी कर दी, ये वाला किया है इन्होंने, वही हम भुगत रहे हैं। तो सोचो नेहरू जी का एक किया हुआ भारत कैसा होता।
चला के खुद सरदार वल्लभ भाई पटेल ने नेहरू जी को कहा कि आप भारत का शासन तंत्र संभालिए, मैं निकलता हूं भारत को एक करने में, इन रियासतों से मैं बात करता हूं। जो धन से मांगे माने उसे धन से, जो बंदूक से माने उसे बंदूक से, और जो लाठी से माने उसे लाठी से। अब पटेल साहब किस प्रकार से भारत की रियासतों को और राजस्थान की रियासतों को मनाते हैं, समझाते हैं, ये सारी बातें मैं करूंगा अगली क्लास में। और इसी बीच गांधी जी का मर्डर भी होगा, इसी बीच गांधी जी को टपकाया भी जाएगा। और मुझे गांधी जी अति प्रिय है, मैं गांधी जी का बड़ा फैन हूं, लेकिन अगली क्लास में मेरे अंदर स्वयं के अंदर नाथूराम गोडसे घुसेगा और मैं स्वयं यूं समझ लीजिए कि गांधी जी की परतें खोलने वाला हूं। एक सेकंड, परतें का थोड़ा सा हिंट्स आपको दिए चलता हूं। मैंने अभी अभी कहा था आपसे कि गांधी जी ने कहा कि आधा कश्मीर पाकिस्तान को दे दो, और उस चक्कर में जिन्ना के कबायली गुंडे घुसे थे, मैंने कहा था आपसे। और कश्मीर के महाराजा हरि सिंह डोगरा भागते भागते वो आए हुए थे नेहरू जी के पास कि हमें सेना दीजिए। हजारों हिंदू औरतों के साथ बलात्कार किया गया, लगभग 25 से पैंतालीस हजार औरतों के साथ, कश्मीरी हिंदू पंडितों। वो हिंदू पंडित जो दुनिया में सबसे धनिक थे, आज दिल्ली की सड़कों पर कटोरा लेकर भीख मांग रहे हैं। इसके पीछे जिम्मेदार कौन है? हर कोई हिंदू यह सोचेगा कि जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ कौन है? मोहनदास करमचंद गांधी, है ना? और जनाब एक्शन का रिएक्शन तो होगा, और क्यों ना होगा? कश्मीरी हिंदू पंडितों को मारा गया है तो क्या हिंदू शांत बैठेंगे? पंजाब में और उत्तर राजस्थान में दंगे हुए, पश्चिमी बंगाल में दंगे हुए, लाशों की ट्रेनें भर भर के इंडिया से पाकिस्तान जाने लगी और पाकिस्तान से इंडिया आने लगी। हर रोज एक ट्रेन इंडिया से पाकिस्तान आती थी और पाकिस्तान से इंडिया जाती थी, क्योंकि वो मुल्क तो पूरी तरह से मुस्लिम कंट्री बन चुका था। वहां एक भी हिंदू मंदिर को नहीं छोड़ा गया, सारे मंदिर तोड़ दिए गए। यहां किसी ने मस्जिद तक को हाथ नहीं लगाया। साथ साथ में जब शिमला समझौता हुआ था तो लॉर्ड वेवेल ने कहा था कि मुस्लिम लीग को करीब 45 करोड़ देने हैं। जब हिंदू मुस्लिम दंगे भड़के तो उन दंगों में हिंदू भी मरे और मुस्लिम भी।
तो बापू ने उन दंगों को शांत करवाने के लिए अनशन पर बैठे, भूख हड़ताल की कि पाकिस्तान को पैंतालीस हजार करोड़ दे दो, सॉरी पैंतालीस करोड़ दे दो। तो कांग्रेस ने साफ मना कर दिया कि नहीं देंगे, उस मुल्क को कैसे दे दे जो लाशों के ढेर बिछा रहे हैं। लेकिन बापू अनशन पर थे, जबरदस्ती 20 करोड़ दिलवाने पड़े बापू के चक्कर में। बापू सोच रहे थे कि शांति हो जाएगी, लेकिन एक बात बताइए, बापू अगर पाकिस्तान को 45 करोड़ दिलवाने के लिए अनशन पर बैठे हैं, जिद पर अड़े हुए हैं और कह रहे हैं कि आधा कश्मीर दे दो, सिंधु नदी दे दो, तो हर किसी को लग जाएगा कि बापू मिला हुआ है पाकिस्तान से। बस यही दिमाग में था नाथूराम गोडसे के, और वो कैसे प्लान बनाता है।